एलो एवरीवन गुड मॉनिक फुल टू हालत खरावे बिल्कुल भी रात को नेन नहीं आई बुखा तो हंड्रेड एकम तुम हम इस वलायान के सेवाप सब तो आज हम लोग जा रहे हैं अभी सुबह सवादस बजगे हैं और हम लोग आज जा रहे हैं बाहर मतलब बहुत ही म मुझे आदा पौना गंटा जाना है नवी मुंबई में है हमारा तो 11 बज़े का टाइमिंग है तो हमको पहुचने को आदा पौना गंटा लग जाएगा तो बस में रेडी हो गई हूँ अभी चलते हैं तोड़ा सॉल डाला था तो मैंने धोया नहीं बाल मुझे अज गंट जानन तो पड़ेगा तो सुबह में जल्दी उठीते साधेशी बजे मैंने कपड़े सब कुछ कर लिया काम कि मुझे कल समझो कुछ हुआ तो कल मुझे कुछ भी करने कानो ना हो मैंने सब काम कर लिया है तो ये पलावा जाते हुए रोड पे मैंने शूट किया जरा सा आग लोग भी निकल के बाहर जा रहे हैं तो काफी अच्छा होस्पीटल है पर भखवान करें किसी को भी होस्पीटल के दरवाजे ना देखने पड़े लुकष अपका के भी होस्पीटल रचा होस्पीटल वैक्सिनेशन दे दिया है और अभी पता नहीं क्या होगा एफेक्ट कुछ पता नहीं है अभी हम लोग मैक्डोनल्ड में बर्गर का निकलिया है तो कि थोड़ा सा भूट लग गया था पुकि जाते होगे में और आधा पहुना घंटा लगेगा तो यहां पर रस्ते में था बोला खा लेती हूँ अभी बॉड़ी पे क्या एफेक्ट करेगा भुकार आएगा ने आएगा कुछ पता नहीं है अभी देखते हूँ अभी तो बहुत चेहरे पे खुशी है कि वैक्सिडेटेड हो गए अभी हम फर्स्स दोस्ता तो आपने देखा होगा कि और रिलाइंस तो आगया है मेरा अलू टिक की बर्गर तो अभी हम लोग यहां पे हस्बन की गाड़ी वाश कराने आई है मतलब में क्या बोजू अभी हमने वैक्सिन लिया है तो घर जाना चाहिए तो हजबन घर के बजए उनको उनकी गाड़ी बहुत प्यारी है कि पहले मेरे गाड़ी वाश करा हूँ कि इतने दिनों से मेरे पीछे पड़े हम गाड़ी वाश करा थे बट नहीं हो रहा पा रहा वैक्सिन लेके अम लोग गाड़ी वाश करा है मतलब सोची आप हस्बन जोग पे जोग भार रहे है मुझे प्रोचसाहण करने के लिए अभी वैक्सिन वो जाएगा उसके बाद अब हम लोग फैनल घर आ गए है और खाने का कुछ टेंशन नहीं था क्योंकि मम्मी ने सब्सक्राइब करने के लिए उसको मिक्स करके बनाते उसके साथ रूटी और हस्बन जाएगी उनकी मम्मी के पास तो हमारा खाने काज हो गया है अभी सो जाएंगे हम लोग मतलब हस्बन शायद ऑफिस शुरू करने वाले यहां पर आयान की मस्ती देखिए इतनी मस्ती कर था वो मतलब जान बुचकर कि एसे डरा रहा था मुझे कि ममा तुम्हें फिर से में दुखा दूंगा बड़ वो करने कुछ रहा था वन मस्ती बहुत ही कर रहा था रात को तो फिर हस्बन को बोला आप उसको वो साइड पर ही सुलाई है आपके बाजू में तो फुल्टू मेली हालत पूरी खराब हो चुकी है अभी रात के साड़े दस बच गए है बुखर तो मुझे थोड़ा बहुत ही है पर हैंड पहनना एक्स्ट्रीम है एक्स्ट्रीम मतलब में क्या बोलू और थोड़ा सा मुझे थंड़ी भी लग रही है तो अब मैं सोई पैरसेटमोल उन्होंने बोला ही यह लेने के लिए तो वह में ले लूगी अभी 99 तो बुखर चल रहा है ऐसा मुझे फुल टू हालत खरावे बिल्कुल भी रात को नेन नहीं आई बुखा तो हंड्रेड ही रहा है और मैंने प्रासेटमोल लिया वह कुछ काम का ने सिब थंड़ी तोड़ा सा गया मुझे और जो लेफ्ट हैंड में मुझे दिया था वो डोस एक्स्ट्रीम मतलब एक् तो ऐसे मैंने रात को कुछ नहीं किया काम मेरा सब कुछ ऐसे कैसे ही पड़ा है तो थोड़ा-थोड़ा स्लोली-सलोली करूंगी मैं करें करता है कि कुछ भूक थो करना ज़ूरी कोन करेगा विसे मेरे सबस्ते मुझे बहुत हीरा मतलब मेरे बेटे को उनों नहीं संभाला करता है तो मुझे राब बार यह कर रहा था टो वह ही उननों नहीं संभाला है मुझे थोड़ इसे पेयर एक्स्रीम पे main में लेग्स में दद कर दा था तो उन्होंने वो भी मुझे पूरा इसे प्रेस कर दिया कर दो दो उन्होंने इसे प्रेस कर दो सकते हैं कुल adolescent तो अब सारा उटा और सब kuch clean हो गया मेरा finally वाहिय कैसे करते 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 दो जोभोल में कर दिया और सुब्ब सेposition ऑने बालवे वैसे रखक़ कि या कि की नॉट किये देख भी तक मिने नॉट नहीं किये क्योंकि हाथ ऐसे भी उपर नहीं हो रही ना एक्स्ट्रीम पेन है फुल्टू हलत खराब अभी तब थोड़ा सा फीवर में है बतला पेरे से टाम लेने के बाद भी फीवर नहीं थोड़ा से बाड़ी पेन नहीं है तो सूचा बरतन कर लिया मैंने आई थिंग आपको व्लॉग पसंद है और दोस्तों को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले